नमस्कार दोस्तों डॉक्टर एस के गुपता होमेपेथी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हमारा चर्चा का विशय है कोलाइटिस कोलाइटिस जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा होगा कि यह कोलोन का इंफ्लेमेशन होता है कोलोन एक बड़ी आत का सुरू होती है कि डाइस्टिफ सिस्टम का पार्ट होता है तो सबसे पहले हम आपको यह बताते हैं कि हमारा वीडियो बनाने का उद्देश यह रहता है कि आपको हम हर बीमारी के बारे में बता सकें और कोई भी आपका डाउट ना रहे किसी बीमारी को आप अच्छे से आज का हमारा टॉपिक है कोलाइटिस कोलाइटिस एक ऐसी बीमारी है जो की बहुत जादा तेजी से बढ़ रही है और इसका जो मरीज है वो सभी प्रकार से डॉक्टरों से दबा लेके हतोत साहित हो जाता है कि अब हमारा इस दुनिया में कोई इलाज नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों कोलाइटिस तो क्या दुनिया में हर जो भी बीमारी यदि उत्पन होती है तो उसका ईश्वर ने उसको ठीक करने की भी विवस्था की है तो आज हम सुरू करते हैं कोलाइटिस जज़ा की आपको पता पढ़ रहा है हम बता चुके हैं कि कोलॉन का इंफ् जल्दी से आप इसको समझ लीजिए कि डाइस्टिफ सिस्टम में सबसे पहले माउथ होता है माउथ जहां से हम भोजन करते हैं माउथ में भोजन करते हैं माउथ से जो भोजन होता है वो इसो फैगस में जाता है जिसको इनी में ग्रास मिली कहते हैं जब माउथ से भोजन इशो फैगस में जाता है इसके पहले माउथ में जीब के द्वारा लार ग्रंतियों के द्वारा भोजन के अंदर लार मिलाई जाती है और अच्छे से लार मिलने पर ही यह तैय हो जाता है कि 10 से 20 पर्षेंट जो डायेशन का पार्ट है वो माउथ में ही शुरू हो जाता है अब इसके बाद जब वो भोजन का जो उसके उपर जो लाग लग जाती है इसके बाद वो चिकना हो जाता है चिकना हो जाता है तो इसके बाद भोजन अगर आपको टाइम हो तभी भोजन करना चाहिए एक बात का और ध्यान रखें कि यदि आपके पास श चबाना है फिर उसको उसमें जब तक लाड अछशे सी मिलना जाएma walking को चबाते रहना है इसके बाद यह मेț डॉ मालęd हो जाता है जो है जो वसके फ्रूइब फिरश में आता है जब यह इस्टमक जिसको हिंदी में आमाशा कहते हैं इस्टमक में जब भोजन आता है तो यहां पर एसेड होता है जब यह लार होती है लार में जो बेश होता है वह अच्छे से ताइलिंड एंजाइम के थुर्ड इसका जो डाइशन होता है इसके बाद यह इस्टमक में आ गया इस तमक में इसमें इसेड मिलाया जाता है ताक यह सौफ्टू हो जाये भोजन السapसे पहले बेस मिलाये गया फिर एसेड मिलाया जाता है आगुछ पाचन क्रिया होने के लिए ये छोटी आत में जाता है फूड सबसे पहले डियूड़नम जैजुनम इलियम छोटी आत के तीन पार्ट होते हैं डियूड़नम जैजुनम एंड इलियम जैजुनम फार्ड है इलियम। त değूड़नम, कुछ बोजन जैजुनम में पच्चता है, कुछ जैजुनम में पच्चता है, कुछ इलियम में पच्चता है और ये जो इलियोसीडल पार्ट है चोटी आत का जो पार्ट बड़ी आत से मिलता है चोटी आत जो टोटल मिलाके होती है 7.5 मीटर बड़ी आत होती है लार्ज इंटेस्टाइन होती है 1.5 मीटर टोटल मिलाकर इंटेस्टाइन जो है 9 मीटर की होती है जिसमें 7.5 मीटर का चोटी आत और 1.5 मीटर का बड़ी आत होता है चोटी आत और बड़ी आत एक जंक्सन के जुड़ते हैं जिसको इलियो सीकल जंक्सन कहते हैं इलियम सीकम जो लार्ज इंटेस्टाइन का फरस्ट पार्ट है उसको सीकम कहते हैं इलियम सीकम से जुड़ता है इलियम स्मौल इंटिस्टाइन का लाज्ट पार्ट है और सीकम लालज इंटिस्टाइन का फ़स्ट पार्ट है है तो इलियो सीकल जंक्सन के ठरू हम छोटी आफ बड़ी आफ जुरती है यहां पर एक बरमीफॉर्म अपैंडनिक्स सीकम से लटका रहता है सीकम का जो से एक पार्ट लटका रहता है यह बर्मी फॉर्म एक कीड़े जैसा होता है इसको बर्मी फॉर्म इसलिए कहते हैं क्योंकि एक कीड़े की सेप का होता है इसको अपेंडिक्स कहते हैं एक चीज और आप जहां से समझ लीजिए कि यह पार्ट पार्ट पार्ट का पार्ट होता है उसमें जो ऑर्गन आते हैं वह राइट शाय इंख्ग कंण हो इत ज्शाइब के लीए अफैल हैं तौफ यह समझ लीजी कि राइट हैं चेहिए पार्ट आते हैं यह वर्मिफॉर अपेंडिक्स है यह राइट साइड में हैं सीकम है यह भी राइट साइड में हैं लीवर है यह भी राइट साइड में हैं इसलिए आप ध्यान रखना कि राइट साइड के पार्ट अलग होते हैं तो आप समझ लीजिए कि इलियो सीकल जंक् क्ला होता है उसको कहते को उन जो ब्लेक कलर में बनागा हुआ है यह पूरा नार्ज इंट्रस टाइन है और जो ब्लू कुलर में बनी है यह इस्माल इंट्रस टाइन है यह एकल जंक्षन है यहां टोन चहें को टीद को Lima के वाद प्र ओलान घंडिंग न जो उपर की साइड जाता है कोलोन का पार्ट उसको असेंडिंग कोलोन कहते हैं जो राइट और लेफ्ट दौनों साइड जाता है उसको ट्रांसवर्स कोलोन कहते हैं ट्रांसवर्स कोलोन Ascending colon, यह जो चरता है, जो चर रहा है पार्ट उपर की साइड, उसको कहते है Ascending colon, फिर दौनों पार्ट में जो डिवाइड हो जाता है, नाभी के पास होता है नाभी पर, इसको कहते है Transverse colon, और इसके बाद जो पार्ट नीचे की साइड जा रहा है, इसको कहते है Descending colon, तो यह जो बीमारी है वो आप समझ लीजिए कि यह जो बीमारी है कोलाइटिस यह कोलाइट से रिलेट कर रही है जो भी बड़ी हाथ है उसका मेजर पार्ट होता है यह कोलाइट तो कोलाइट से रिलेट करती है बीमारी इसलिए इसको कोलाइटिस कहते हैं अब आप समझ गया के बाद रेक्टम के बाद अनस आता है तो ये डाज़िटिफ सिस्टम का मैंने आपको बेसिक स्ट्रक्चर समझा दिया है अब चर्चा करते हैं कोलाइटिस कोलाइटिस एक ऐसी बीमारी है जिसका पेशेंट पूरे दिन परिशान रहता है कई उसको गैस बन रही है कई उसको लेटन आ रही है, कई उसको फिर गैस बन रही है, फिर उसको लेटन आ रही है, पेट में आव आ रहा है, गिर्पिंग कोलिक हो रहा है, तो वो पेशेंट दिमागी रूप से परिशानी रहता है, ना तो कहीं वो यात्रा करने जा सकता है, क्योंकि वो जैसे ही गाड़ी है, ब जगता है वैसे ही इसको परिशानी हो जाती कि मेरी पौटी नहीं आ रही कहीं पौटी आ रही तो दस्त आ रहे कि बार बार ना कुछ खा पाता है ना कुछ पी पाता है कुछ भी खाता है तो दस्त लग जाते हैं तो यह पेशेंट को समझ में नहीं आता कि मुझे कौन सी बीम पेट साप नहीं हो रहा तो आपको यह द्यान रखना है कि इस बीमारी को जैसे यह शुरू होती है उसी समय इसका इलाज कराएं तो यह जल्दी ठीक हो सकती है पेटामिनेटेट फूट पार्टिकल जो लोग खाते हैं बजार की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं उनको यह बीमारी ज़्यादा होती है सबसे महत्पून कारण है इसका खाने का समय निरधारत नहीं होना जब पेशेंट सुरू सुरू में क्या होता है उसका यंग होता है तो वो कुछ भी खा लेता है कितने बज़े भी खा लेता है कभी भी सो जाता है कभी भी जग जाता है जब डिसिप्लिन टाइम टिवल नह जाती है गलत जगए पर ट्वालेट करना गलत जगए का पानी पीना यह सब कंटामिनेशन जो है बॉडी में घुश जाता है तो आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि पानी को पीए तो गर्म करके फिर ठंडा करके ही पीएं अच्छे से साब सुत्रा पानी फ्रेस वाटर का यूज करें कि आप यह ध्यान रखें कि वाटर से सबसे जादा कंटामिनेशन होता है और इसके बाद फिर खाने से होता है अनियमें दिंचर्या लाइफ इस्टाल का खराब होना इसके लिए बहुत उत्तरदाई है तो ध्यान रखा जाए कि यह भीमारी ना हो इसलिए साप सुत्री जगह पर बैठें साप सुत्रा खाना खाएं कोसिस यह करें कि गरम करके भी भोजन को खाएं फिटंदा कर लें लेकिन एक बार गरम जरू करें मैनली यह हम चर्चा जो विशा है हमारा वो यह है कि पेट में कोलाइटिस होने पर जो इंफ्लाइमेशन हो जाता है और इससे मुकेस का होने लगता है बडि आत का जो भी असेंडिंग कोलें संद्रांस पर आठें जो है उनमें दिश्चार्ज निकलने लगता है चिखना-चिखना जैसे आपने देखा होगा ऐलोगरा का कभी जूस देखा इस टाइप से इसमें डिस्चार्ज निकलता है और चिकना चिकना डिस्चार्ज लेटन के थ्रू निकलता है जब भी वो लेटन जाता है तो कहीं एलोबरा जैसा फैन निकलता है या चिकना चिकना पिशेंट जो है लेटन साफ करता है तो उसको इतना चिकना लगती है कि परिशान हो जाता है उसको को साफ करकर करें तो हम आज चर्चा करते हैं कोलाइटिस कोलाइटिस आप समझ गए होंगे कि कोलोन का इंफ्लमेशन तो इसमें बीमारी में शाफदानिया यह रखना है कि आपको खाना पीना रहना सब चीज लाइफस्टायल को डिजिप्लिन रखना है शुरू से ही ताकि यह बीमारी ना हो और यह पेशेंट ऐसा नहीं है कि लाइलाज है लेकिन जो पेशेंट हैं वो यह शमझ जाते कि आप मेरा इलाज नहीं हो सकत और वो डिप्रेशन में चले जाते हैं पेशेंट कोई काम नहीं करते और उनकी यह इस्तिती हो जाती है कि वो विश्टर से नहीं उठते कहीं बाहर जाने के लिए बहुत गबडाते हैं कि कहीं मुझे पौटी ना आ जाए वहाँ पर पूछ लेते हैं कि लैटन की विवस्त इस बीमारी का बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट हो सकता है होमिपैथी की दवाएं जो कि इस बीमारी के लिए बहुत ही जादा कारगर हैं उन कुछ दवाओं के बारे में मैं चर्चा करता हूँ क्योंकि होमिपैथी दवा शिम्टम्स के यहाँ से काम करती है इसलिए होमिपैथी की दवा के लिए शिम्टम बहुत मार्पून है कुछ शिम्टम और कुछ दवाओं के बारे मैं मैं जानकारी देता हूँ जिसे आपकी नौलेज बढ़ सके बाकी इन दवाओं को शिम्टम सबसे मादपून लक्षण है कि इस मरीच को स्वीट बहुत पसंद होता है और स्वीट से ही इसकी बीमारी पढ़ती है जब यह मीठा पसंद करता है और मीठे से ही इसको लूज मुशन लग जाते हैं इसको आउं आने लगती है इसके जो लेटन है उसमें मुकस का इतना डिश चार्ज में आने लगती है कभी-कभी इंटेस्टाइन का जो पार्ट है म्यूकस मेंब्रेन वह थोड़ा-थोड़ा कट-कट के कभी-कभी आने लगता है तो इसका सबसे महाद्पूर लग्ष है अर्जेंटम नाइट्रिकम का स्वीट का डिजार यह पेशेंट कभी-कहीं भी क Panda जाता है तो इसको अर्जेंट जैसे आप कहते कोई चीज कहीं बीट यह रेख बीटिस को भी चीज ट्रै तरृबलिंग के लिए चाना है यह मंद्र जाना है कहीं यह जाने के लिए जैसे यह सुरू होता है तो उसको लूई-ज बोन लग जाते है तो कहने की तकलीफ में बढ़ती हैं दस्त बढ़ जाते हैं मेंब्रेन का डिस्चार्ज भी कभी कभी मुकस के साथ होता है तो आप इसकी लक्षन समझ गए होंगे दूसरी मेडिशन है मर्क सॉल इसमें पेशेंट को इतना ग्रिपिंग होता है इतना मरोड होती है पेट में मर्क सॉल में इसकी दूसरी मेड्यिशन है मर्क कॉर तो सबसungen की चर्चा करते हैं मर्क सॉल में इतना मिक्वस आता है कि पेशेंटग झाता है फिर थोड़ी तीर बाद इसका फिर लेट होती है उसके दिमाग मैं उसके पेट में मरोड बनी ही रहती है यहां की ओव लैटन करके आता है फिर भी उसके का नहीं होता है मुस डिस्चार्ब बहुत ज्यादा होता है एलूज मुशन में भी देते हैं और मुकस बहुत आता है तब भी दबाद देते हैं नेवर गेट गॉन फीलिंग और टिनेसमर्ट इसके पेट में ज़ो पेट का दर्द है मरोड है वह कंटीनियस रहती एक यह जिमिकस के साथ केवल मुकस आता है तो, मार्क्सव छो आ और म सोल मुकस की कंडिशन में देते है यह जिमिकस के साथ में बहुत जादा ब्लड आता है जैसे ही ब्लड शुरू होता है तो मर्क सॉल की जगए मर्क कॉर देना चाहिए तो आप समझ गया होंगे, only mucos के लिए मर्क सॉल और मर्क कॉर उस समय देते हैं जब मुकस के साथ ब्लड भी आता है ठीक है थर्ड वैडिशन है कॉल्चिकम का एक सबसे बहुती सुन्दर लक्षण है कि किचन की गंध से इसको बहुत एग्रवेशन होता है इसको उल्टी का मन तुरद होने लगता है इसल्ग को किचन से दूर रखते है इसने मरीज को हैं किचं की गंध beyond इसको बिल्कुल सेहन नहीं होती उल्टी का मन लगता है और इसकी तयाद मियत खराब हो जाती है तो कॉल्चीकम एक मेडिशन है जिसको किचिन की गंद से बहुत एलर्जी होती है इसका एक महात्पूर्ण symptom है इसके साथ द्रस्ट मरोड कॉलाइटिस सब हो सकता है लेकिन किचिन की गंद से इसको अग्रविशन होना चाहिए अब चौती मेडिशन है डाय सकोरिया का द्रस्ट है कोलोसिंथ तो डायस को या इक एसी मेडिशन है जिसमें पेशेंट को मूवमेंट से रिलीफ होता है जोड़ी जाता है तो कोलोसिंथ का पेशेंट फूर्सी जुपके बैठ जाता है जब कि Dyskoria का पेशेंट ऐसे बैठता है कि आप समझ गये हômगे कि कुलोसुन्त का पेशिह ऐसे बैठता है को ड़ाता यह नहीं सोल गोनता है चलता फिर तो इसको रेलीफ होता है तो इस कोलोसिंक और डाईसकरिया दे सकते हैं लेकिन इसका डार इसकोरिया में मुव्मेंट से कोलोसिंक Помर200 da मां यह जा तो यह पहला। वह अदर बतादों कि की सिंत वह व कहीं ज स्वरिप में कहीं बियानगे Smith पढ़ में यहां जाती घ्र हो जाती है तो का यह तो फंड कर जाता को खेंगर जहते जो पेलिये चीछ से बर्निंग के लिए भी इते हैं जैसे कोई जाता है या कहीं पर burn हो गया है तो उसके लिए use करते हैं बागी यहां पर kolitis में इसको इसलिए लिया गया है क्योंकि इसकी लेटन में जलन होती है इसको पानी की प्यास लगती बॉम्टिंग होती है और पेट में मरोड होती है मुकस आता है तो यहां पर कैंथरिस इसलिए use की रही क्योंकि इसी में बर्निंग है बर्निंग की और भी मेडिशन है लेकिन मुकस के साथ में बर्निंग कैंथरिस के जो मेडिशन है वह best मेडिशन है